तो आज मैं आपको दो ऐसी ट्रिक्स बताने वाला हूँ, जिनके थुरू आप काइन मास्टर में अपने वीडियो को इंप्रूव कर सकते हो So, वीडियो को पूरा देखना and let's get started Hey everyone, my name is Rupain and welcome to Film.com So, हमारा जो first trick है, वो है, smooth zoom transition So, ECFA को create करने के लिए, सबसे पहले आपको अपने timeline में किसी दो वीडियो को import कर लेना है इसके बाद इन दोनों footage के बीच वाले transition part पर आपको click करना है और इसे इस तरह scroll down करना है और अब हम click करेंगे get more के option पर इसके बाद हमें search करना है acceleration transition pack को जो कि यहां हमें मिल चुका है, हम इसे करेंगे click और यहां से हम इसे download कर लेंगे तो यह download हो चुका है, हम यहां से करेंगे gut और यहां हम acceleration पर click करेंगे तो हमें चाहिए zoom effect, तो यहां हम तिसरे नंबर वाले transition पर click करेंगे और इसका duration हम one second कर देंगे इस तरह से तो इस तरह आपको एक cool zoom transition मिल जाएगा ट्रिक नमबर टू है text behind object इस ट्रिक के लिए आपको ऐसा footage चाहिए जहां contrast बहुत high हो जैसे कि हम इस वाले footage पर देख सकते हैं जो हमारे subject का contrast है वो बहुत high है as compared to their background तो इस trick को create करने के लिए सबसे पहले आपको अपने footage को timeline पर import कर लेना है अब हम layer के option पर click करेंगे और यहाँ से हम जाएंगे text पर तो यहाँ से हम कोई भी एक text ले लेंगे जैसे कि मैं यहाँ text ले लेता हूँ और इसे okay कर देंगे अब हम इसे इस तरह से resize कर देंगे और इसका font हम यहाँ जाकर change कर देंगे और हम इस test layer को भी stretch कर देंगे अब हमें करना है इस test layer पर click और जाएंगे blending के option पे और यहाँ से हम इसे overlay पे set कर देंगे तो यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारा text subject के पीछे जा चुका है आप यहाँ से अपने colors को भी tweak कर सकते हो तो इस तरह आपको एक cool effect मिल जाएगा So I hope आपको इस वीडियो अच्छी लेगी होगी इसी तरह के tricks के लिए इस channel को subscribe करना बिलकुल मत भूलना और मिलते हैं एक नए interesting video में तब तक के लिए be creative